हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने इस चैनल में। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए लाया हूँ Class 12th के लिए Most important जो व्याकरण से संबंधित है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको खाली जो सिर्फ आपको बताने वाला हूँ कि जो परीक्षा से Most important है 2021 के लिए, वही आपको सिर्फ बताने वाला हूँ। तो देखेंगे यहाँ पर काव्य के तत्व और इसमें जितने भी आपको पार्ट हैं इसको समझाने की मैं कोशिश करूँगा व्यवहारिक रूप में, आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। तो देखेंगे कि काव्य के तीन यानी काव्य के तत्व, इसको देख लेंगे कि काव्य के तीन तत्व, निम्नलिखित तीन तत्व होते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख लेंगे तो क्या क्या होते हैं, रस होते हैं, छंद और अलंकार। तो इसमें मैं आपको क्या बताऊंगा, बताने वाला हूँ कि रस, सबसे पहले मैं इस वीडियो में आपको बता दूं कि रस आपको पढ़ाने वाला हूं, तो काफ़ी अच्छे से देखेंगे, ठीक है। काव्य को पढ़ने, सुनने या नाटक को देखने में जो आनंद की प्राप्ति होती है उसे ही ये व्यवहारिक डिफिनीशन है, तो ध्यान से देख लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। काव्य को पढ़ने, सुनने या नाटक को देखने में जो आनंद की प्राप्ति होती है तो उसे ही क्या बोलते हैं, रस बोलते हैं, ठीक है। मान लीजिए कोई काव्य पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं या कोई मान लीजिए नाटक ही देख रहे हैं, तो उससे जो हमें आनंद की प्राप्ति होती है उसे क्या बोलते हैं, रस बोलते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे रस के अंग कौन-कौन से होते हैं, तो इसको भी मैं डिफाइन कर देता हूँ। तो देखेंगे रस के अंग, रस के चार अंग होते हैं। क्या होते हैं, रस के चार अंग होते हैं। कौन-कौन होते हैं, तो अस्थाई भाव, विभाव और थर्ड है अनुभाव और फोर्थ आपका संचारी भाव, ठीक है। तो इसको भी मैं डिफाइन कर देता हूँ काफ़ी अच्छे से। तो देख लेंगे कि अस्थाई भाव, सब, सबसे पहले फर्स्ट जो हेडलाइन आप लिखेंगे, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो देखेंगे कि अस्थाई भाव क्या होता है, जो भाव हमारे हृदय में अस्थाई रूप से पड़ा होता है अस्थाई भाव कहलाता है। जैसे मान लीजिए कि अस्थाई भाव में ले लीजिए, मान लें हमारे अंदर कोई डर, डर अंदर छिपा हुआ है, किसी देख, किसी वस्तु या किसी सांप को देखकर डर जाता है, तो इसको जो अस्थाई भाव उत्पन्न होता है उसे जो होता है अस्थाई भाव होता है, ठीक है। मान लीजिए डर हो गया, ये आपका एग्जाम्पल में डर हो जाएगा, खुशी हो जाएगी, किसी देख, किसी चीज़ को देखकर खुशी हो गया, तो उसे हम बोलते हैं अस्थाई भाव, ठीक है। जो भाव हमारे हृदय में अस्थाई रूप से क्या होता है, पड़ा रहता है, उसे अस्थाई भाव बोलते हैं। तो अस्थाई भाव और देखेंगे और रस देखेंगे। नौ मैं यहाँ पर नोट कर चुका हूँ, तो देख लेंगे। रति यानी रति का अर्थ होता है प्रेम, तो इसका जो अस्थाई भाव और रस देख लेंगे दोनों तरफ, जैसा कि मैंने ऊपर लिखा है। रति हो जाएगा, इसका हो जाएगा श्रृंगार रस, और उत्साह का हो जाएगा वीर रस, क्रोध का रौद्र रस, हरास का हास्य रस, शोक का करुण रस होता है, ठीक है। और भय, भय का भयानक रस हो जाएगा। और यहाँ पर देख लेंगे सेवेंथ नंबर, विस्मय का अद्भुत रस और जुगुप्सा का बीभत्स रस और निर-, निर्वेद का शांत रस हो जाएगा। अब हम सेकेंड हेडलाइन पर चलते हैं नेक्स्ट, ठीक है। तो इसको भी मैं व्यवहारिक रूप में समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखेंगे सेकेंड विभाव, जो भाव अस्थायी भाव को जागृत कर देता है, यानी जो विभाव होता है क्या होता है, मान लीजिए कोई सांप है, तो ये जो सांप होगा तो जो भाव अस्थायी यानी सांप को देखकर हमारे अंदर डर जागृत हो गया तो उसे हम क्या बोल रहे हैं, डर को ही जो डर जागृत हो जाएगा तो उसे हम क्या बोलेंगे, विभाव बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। जो भाव अस्थायी भाव को जागृत कर देता है तो यहाँ यहाँ पर अस्थायी भाव डर, डर को मानकर चलेंगे तो इसे ही हम क्या बोलेंगे, विभाव कहेंगे, ठीक है। अब देखेंगे विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन और उद्दीपन। क्या होते हैं, दो प्रकार के, आलंबन और उद्दीपन। उद्दीपन आप पढ़े होंगे, प्रतिक्रिया, क्रिया प्रतिक्रिया उद्दीपन साइंस में पढ़े होंगे, लेकिन मैं उस थोड़ा सेम है, उससे मिलता जुलता है, कॉमन है। तो देखेंगे अब हम आलंबन हेडलाइन बनाएंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कि आलंबन, आलंबन हेडलाइन बनाएंगे। आलंबन देख लेंगे कि क्या होता है। अस्थायी भाव जिन व्यक्तियों वस्तुओं पर आलंबित हो, आलंबित का मतलब क्या होता है, टिका होना। आलंबन का क्या मतलब होता है, टिका होना। अस्थायी भाव जिन व्यक्ति वस्तुओं पर आलंबित होकर यानी टिका होकर भाव प्रकट करता है उसे ही आलंबन कहते हैं। तो हमारा डर किस पर टिका हुआ है, उस सांप पर। तो इसमें इस सेंटेंस में क्या हो गया, आलंबन सांप हो गया, यानी हमारा डर किस पर टिका हुआ है, सांप पर, तो वही आपका आलंबन हो जाएगा, ठीक है। अब हम देख लेंगे इसमें कि उद्दीपन विभाव, जो हेडलाइन बनाएंगे कि उद्दीपन विभाव क्या होता है, अस्थायी भाव को उद्दीप्त या तीव्र करने वाली वस्तु उद्दीपन विभाव कहलाती है, ठीक है। तो उस सांप को मान लीजिए हम देख लिए तो वो और पास आ गया, पास आने के बाद हमारा जो डर है और उत्तेजित हो गया, तो उसे ही हम क्या बोलेंगे, उद्दीपन विभाव बोलेंगे, ठीक है। अब, अब हम देखेंगे कि अनुभव क्या होता है। अनुभव की बात करें तो वे चेष्टाएं जो अस्थायी भाव का अनुभव कराती हैं अनुभव कहलाती है। वे चेष्टाएं जो अस्थायी भाव का अनुभव कराती है अनुभव कहलाती है, ठीक है। अनुभव क्या होता है, चार प्रकार के होते हैं, इसको भी मैं डिफाइन करता हूँ। तो कायिक अनुभव, फर्स्ट हेडिंग बनाएंगे कायिक अनुभव। आँख भव अथवा आँख हाथ शरीर के अंगों द्वारा जो चेष्टाएं उत्पन्न की जाती है कायिक अनुभव कहलाती है, ठीक है। आँख भव हाथ या शरीर के किसी अंग द्वारा आपका जो चेष्टाएं उत्पन्न होती है कायिक अनुभव कहलाती है, ठीक है।
उसी का पार्ट यहाँ पर देखेंगे सात्विक अनुभव। सात्विक अनुभव क्या होता है? शरीर के सहज अंग विकार से उत्पन्न चेष्टा को सात्विक अनुभव के कहते हैं, ठीक है। सात्विक अनुभव किसे बोलते हैं? शरीर के सहज अंग विकार से उत्पन्न चेष्टाओं को क्या बोलते हैं? सात्विक अनुभव। अब सहचारी अनुभव फोर्थ जो लास्ट आपका हेडलाइन था उसमें रस में, उसमें आपका संचारी भाव है, ठीक है। इसको भी मैं डिफाइन कर देता हूँ पूरे एग्जाम्पल के साथ, देख लेंगे काफ़ी अच्छे से। आश्रय के हृदय में उत्पन्न होने वाली अस्थिर मनोविकारों को संचारी विभाव कहते हैं। जो हमारे अंदर होता है, हृदय के अंदर आश्रय, आश्रय के हृदय में उत्पन्न होने वाले अस्थिर, यानी अस्थिर का मतलब क्या हो गया, जैसे अचंचलता, व्याकुलता, किसी चीज़ को देखकर अचंचल मन हो जाता है, व्याकुल हो जाता है, तो उसी को क्या बोलते हैं? संचारी भाव। इसमें देख लेंगे एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, उल्लास, अचंचलता, व्याकुलता आदि। संचारी भाव को हम व्यभिचारी भाव भी कहते हैं, ठीक है। जिनकी संख्या क्या मानी गई है, तैंतीस मानी गई है, थर्टी थ्री मानी गई है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।